ही गाइस आपके कितने भी स्किन में छोटे छोटे बाल क्यों ना हो ओ मिंटों में आप दूर कर सकते हो घर बैठे आपको पालर जाने की जरौत नहीं है बिल्कुल नैचरल तरीके से आप अपने हैर रिमूफ कर सकते हो घर पर तो फ्रेंड्स यहां पर मैं ले रही हूँ कर दो धृष्ट्राषें लेंसितसके लिए फालर डाल देंगे टैण क्यामिते सकते हैं पर आपके संब की नहीं वेंटेट्पर को पेलैंस निख़तरी में याइंट क्या दिका रहां की पर एक रदार से हमारे सक्षान को ग्लोव करां थायलब आटा भी मतलब हेर रिमूफ करने में हैल्प करेगा इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि हमारी तीनों कॉंटिटी अच्छे से मिक्स हो जाए तो फ्रेंड्स आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपके स्कीन की मतलब हेर जो भी है वो धीरे-धीरे आप अगर इसे कंट जाएंगे आपके सारे हेर यहां पर मैं ले लूँगी कच्छा दूर कच्छा दूर हमारे स्किन के लिए काफी हैल्पूल होता है इससे न मोस्टराइज मिलेगा आपके स्किन में साइन आएगी ग्लो आएगी है और हेर रिमूफ करने में बहुत ही मदद मिलेगी तो आपको पेश्ट को ना बिल्कुल ठीक सा रेडी करना है और दूर थोड़ा थोड़ा ही मात्रा में आपको मिलाना है ताकि यह पेश्ट बिल्कुल भी पतला नहीं होना चाहिए बिल्कुल ठीक सा होना चाहिए ताकि हमारे जहां जहां हेर है इसली मतलब वहां प्लगा सको तो यहा मिल जाएं तो आप देख से बिल्कुल ठीक संब गया है यह आपको बिल्कुल इस तरीक से पेश्ट को کر लेना है। नशक्राश का स्कार पैर्ट करना का पिर्टा ने हैं। मैं थालो चैपने आफ पैर 거 बेख का दिमाना है। उस तरीके से आपको नहीं लगाना है विल्कुल अपोजिट करके लगाना है आपको ठीक है तो यहां पर हलकल कहयर होते हैं तो वहां पर हलकल कह लगालेगे हम जहां ज़र आपको lifesdy जते हेरेंने की में दूतर है सब्सकेंगे运ख से एकार्ट देख हैं हो दो है और बर्सेस टार 15 ओंस लाह जो जायेंगे मिलिश ड्यक्राइब सब्सक्राइब करें। यंशाज के पूरे से ब्सक्राइब में इस में दाक्ता हैพर ऊपर कार सकते हैं तो वहाँ पर मैं उपर की ओर लगाऊंगी इधर का हेयर मेरा रिमूब होगा दीरे दीरे होगा यहाँ पर क्योंकि ज्यादा है है तो यहाँ पर मैं अच्छे से लगा लूँगी इस पेश्ट को बिल्कुल आपको ठीक से रखोगे ना तो आपका मतलब वो ड्राय भी जल्द मिलता है और आपके मिंटो में सारे हेयर रिमूब हो जाएंगे और यहां मेरा यह रेडी हो चुका है मैंने यह पैक को अपने फेस पे लगा लिया है और इसके बाद मैं नीचे भी थोड़ा थो लगा लूँगी कि वहाँ भी थोड़े थोड़े होता है ना तो इसे बाज़ी नहीं करना है फ्रेंट कि इसका कोई साग इफेक्ट नहीं है कि विल्कुल आपको कोई प्रॉब्लम सी हो इचिंग सी हो आपको इसे सुखने के लिए छोड़ देना है इसको उपर की और आपको ना हातों से रफ करना है क्योंकि हमारे हेयर का ग्रोथ ना उपर की होती तो नीचे से हम करेंगे तो हमारे हेयर असानी से रिमूब हो जाएगा और आप देखिए एक नेचरल तरिके से गुलो आएगा फेस में क्योंकि इसमें मैंने कच्छा दूद एड़ किया था कच्छा दूद हमारे स्किन के लिए काफी अच्छा होता है हल्दी बेशन आटा भी जो मैंने लिया था काफी अच्छा होता है इसका कोई साड़ इफ्याक नहीं है अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज आप इसे तुरंत हटा सकते हो तो यहां पर देख सकते हो अच्छे से रिमूब हो रहा है हलकल के हातों से मैं रिवूंग कर रही हूं आप है थोड़िशा हो रही थी क्योंकि वहां है मेरे ज्यादा था हो तो यहां पर सा प्रॉब्लम हो रहीस था मुझे निकालने में आप अपने हेयर रिमूब कर सकते हो घर बैठे तो इसे अच्छे से कॉटन के कपड़े से मैं फेस को अच्छे से पानी से पोच लूँगी और आप देख सकते हों मेरे हेयर बिल्कुल साइन सा कर रहा है